Welcome to Pro Tips. Please like, share and subscribe.
ठीक है, रिलायंस स्टैंडर्ड डिस्क्लोजर स्वामित्व प्रबंधन इस चैनल का रिलायंस इंडस्ट्रीज के पास है, तो कोई भी ट्रेड इनिशिएट करना, इस प्लेटफॉर्म पे बात भी हो गई, एक्सपर्ट से चर्चा भी हो गई, लेकिन आप अपने इंडिपेंडेंट एडवाइजर से जरूर एडवाइस लीजिएगा। वैसे तो हर स्टॉक के लिए ऐसा करना चाहिए, लेकिन रिलायंस के लिए स्पेसिफिकली क्योंकि आ, वो डिस्क्लेमर आपकी स्क्रीन पर। अच्छा, कुछ स्टॉक स्पेसिफिक मूव्स, अब जो स्टॉक से न्यूज हम लोग चर्चा कर रहे थे उनके रिएक्शंस बता देता हूँ। जुबिलेंट फूडवर्क्स वो स्प्लिट के बाद 555 के लेवल्स पर इस समय खड़ा हुआ है। कल की क्लोज से मैं कैलकुलेट कर रहा था तो 570 होना चाहिए, तो थोड़ी सी वीकनेस ज्यादा, ये इस समय अस्सी पॉइंट इक्यासी परसेंट नीचे इसलिए नजर आ रहा है क्योंकि सिर्फ प्योरली वो एडजस्टमेंट है। ध्यान रखिए आपकी स्क्रीन पे वो स्प्लिट हो गया है ये शेयर। कल जो 2800 का नजर आ रहा था आज 550 पे खड़ा हुआ है। आइनियोस स्टायरोल्यूशंस आपकी स्क्रीन पर आएगा, इसका ओएफएस अंडरवे है, आज 800 का फ्लोर प्राइस है और इसीलिए वो क्योंकि मैसिव चंक प्रमोटर्स की तरफ से बिकने आ रहा है, 15% के दबाव के साथ इस समय कामकाज करता हुआ। एचडीएफसी ट्विंस की तो बहुत डिटेल में चर्चा हो गई, वो वीकनेस लेकिन बढ़ गई है। एचडीएफसी लिमिटेड अब 2% दबाव। आईटी का ओवरहैंग इतना स्ट्रांग है कि माइंडट्री के डिसेंट नंबर्स भी स्टॉक को नहीं टिका पा रहे हैं। माइंडट्री अपने नंबर्स के रिएक्शन के तौर पे 1.5% से ज्यादा कमजोर इस समय। RBL Bank, शुभम आपके पास आऊंगा इस बैंक पे चर्चा करने, वो वायदा से बाहर निकला है फिर पिट रहा है, 1.5% और कमजोर इस समय RBL Bank. अपने आज के रिजल्ट से पहले एसीसी स्क्रीन पर लेकर आइए, सवा परसेंट की कमजोरी के साथ इस समय ट्रेड करता हुआ, और उस मेगा डील के अनाउंसमेंट के बाद कल टाटा पावर पिटा था और उसके ऊपर आज फिर 1% के आसपास की कमजोरी। आ, जो मोमेंटम दिखा रहे हैं उसमें नीरज बाजपेयी ने एक आपको स्टॉक बताया था वेरॉक इंजीनियरिंग। सत्य साहब इसका चार्ट आप रेडी रखिएगा। अपना जो ग्लोबल लाइटिंग कारोबार है बेचने की तैयारी, ये सिर्फ न्यूज़पेपर रिपोर्ट्स है, कोई कंपनी की तरफ से कंफर्मेशन या इंडिविजुअल कंफर्मेशन नहीं है। न्यूज़पेपर रिपोर्ट सजेस्ट कर रही है अपना धंधा बेचेगा, 7% इस समय ऊपर। एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक आपकी स्क्रीन पर आना चाहिए, मेरे ख्याल से वो बोनस पे विचार होने वाला है। ये वैसे भी आउट परफॉर्मर रहा है अपने पीयर्स के मुकाबले। सवा चार, साढ़े चार परसेंट का उछाल एयू स्मॉल फाइनेंस पे। मैं भूल जाऊंगा लेकिन ये पालविया साहब के पास जाऊंगा एयू को लेकर। डायरेक्टर आप भी याद रखिए तो मैं भूल जाता हूं। प्रेस्टीज एस्टेट जो ब्रोकरेज रिपोर्ट आई थी उस पर ढाई परसेंट के आसपास का उछाल है। आ, रिपोर्ट्स में एग्रेसिव टारगेट से ओवरवेट का कॉल था, मेरे ख्याल से वो रिपोर्ट छह सौ बारह के टारगेट्स की बात कर रही थी। प्रेस्टीज मजबूती के साथ ट्रेड करता। अपने रिजल्ट से पहले फिलिप्स कार्बन में 2% के आसपास का उछाल, आईजीएल डेढ़ परसेंट और मजबूती के साथ ट्रेड करता हुआ, जो कल का मेरे ख्याल से सत्युदय साहब का ट्रेड था। तो शुभम पहले RBL Bank, बहुत खासी वीकनेस इस बैंक में, कैसे अप्रोच कर रहे हैं आप लोग इसको?
आशीष जी, RBL Bank अगर हम देखें तो इसमें जो ओवरऑल हम काफ़ी समय से इसमें अंडर परफॉर्मेंस देख रहे हैं और अब जिस लेवल के आसपास ये ट्रेड कर रहा है 127 का जो इसका प्रीवियस स्विंग लोज भी रहा है, तो ये बहुत ही क्रिटिकल लेवल है और मुझे लगता है कि अगर ये लेवल ब्रीच हो जाए तो फिर एक मेजर डाउनसाइड यहाँ पे आ सकता है। तो फिलहाल हमें थोड़ा सा वेट करना चाहिए और ये ब्रेकडाउन अगर 127 के नीचे जाता है, जो कि हार्डली एक रुपया है अभी करंट लेवल से, तब हम उसके बाद एक शॉर्ट सेल यहाँ पे कर सकते हैं और 118 तक का मुझे लगता है इसमें टारगेट एक्सटेंड होता हुआ दिखेगा और 132 पे इस ट्रेड के लिए हम एक स्टॉप लॉस मेंटेन कर सकते हैं। और मैं एक ट्रेड और ऐड करना चाहूंगा जहां पे एक अच्छा मूव आता हुआ दिख रहा है, तो मुझे लगता है कि ऑटो में जो मूव है उसमें Mahindra and Mahindra out perform करता हुआ दिख रहा है। हालांकि मार्केट अब थोड़ा सा नेगेटिव आ गया, तो हमें दो तीन दिन के पर्सपेक्टिव से एक ऑप्शन ट्रेड यहाँ पे बिल्ड करना चाहिए। महिंद्रा एंड महिंद्रा का 900 के स्ट्राइक का अगर हम कॉल ऑप्शन देखें, साढ़े सात रुपए पे ट्रेड कर रहे हैं, दो तीन दिन के पर्सपेक्टिव से खरीदे, पांच रुपए पे स्टॉप लॉस मेंटेन करें और बारह से तेरह रुपए तक का टारगेट इस पे आता हुआ दिखेगा। तो आरबीएल पे सेल की सलाह है और महिंद्रा।